नमश्कार कोकिन विद्धिति में आप सबी का स्वाकत है सर्दियों का मौसन शुरू हो गया है तो इस बार मैं विंटर सेजन में आप लोगों के लिए लेकर के आएंगो विंटर की सारी रेसिपीज तो एवरी टूस्डे एंट हंस्डे को आप मेरे साथ पने रह लेगा विं तो आईए चड़े शुरू करते हैं आज की विंटर स्पेशल रेसिपी सर्दियों के मौसम में हमारे पास वजेटेबल की डेरों वेराइटी होती है कई तरह के साग भी होते हैं पालक मेथी बथुआ चने के साग मूली के साग सर्सों के साग तो आज हम इस विंटर की बहुत ही हैल्दी और बहुत ही इजी सबजी जो बनाने में जड़पट से बन जाती है और गजब की टेश्टी होती है तो चलिए शुरू करते हैं इने बनाने के लिए तड़के के लिए मैं आपे 3-4 हरी मिर्ची ली है आठलो लहसुन की कलिया ली ने चौक टकरक ले ल ब्लॉक में काट करके ले लिया है और यहां पर तीन मीडियम साइच के आलू को भी मैंने ब्लॉक ब्लॉक में कट करके ले लिया है इन्हें कट के दूल के ले लिया है और यहां पर मैंने एक किलो पालक ली हुई है पालक को ध्यान से अच्छी तरह से साफ कर लीजेगा और इ ये चलेज शुरू करते हैं आलू बैगन पालक की सबजी बनाने के लिए सबसे पहले हम कढ़ाई में दो बड़े चमच सरसों का तेल देंगे ध्यान रखिएगा कोई भी साग की सबजी बनाइगे तो उसमें सरसों के टेल का ही यूज़ कीजिए सरसों के तेल से साग की सबजी बहुत ही टेस्टी और बहुत ही अच्छी बनती है जब हमारा सरसों का तेल अच्छी तरह से गरम हो जाएगा तब हम इसमें पहले हींग डालेंगे और पचफोरन डालेंगे साग की सबजी बनाते समय आप हींग का जरूर यूज कीजिएगा ये डाइजेशन में अच्छी होती है और जब हमारे पचफोरन में दाने तरकने लगेंगे तब हम इसमें बारी कटे हुए लहसन डालेंगे साग में लहसन का क्वांटिटी थोड़ी जादा रखिएगा क्योंकि लहसन का बहुत ही अच्छा टेस्ट निखर के आता है और लहसन को बहुत अच्छी तरह से हम डीफ फ्राइ करेंगे ताकि इनका कलर पूरी तरह से चेंज हो जाए और ये डार गोल्डन हो जाए देखिए इस तरह से हम लहसन की दानों को बहुत अच्छी तरह से भून लेंगे और फिर हम इसमें कटी हुई हरी मिर्ची डालेंगे हरी मिर्ची आप अपनी टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हैं मैंने यहाँ पे तीम चाल ली है जब हमारा तड़का अच्छी तरह से हो जाएगा तब हम इसमें आलू और बैगन डाल लेंगे और अच्छी तरह से मिक्स करते हुए थोड़ा सा इने हम फ्राइ कर लेंगे फ्लेम को हम यहाँ पर हाई टू मेडियम ही रखेंगे आलू बैगन को हलका सा फ्राइ करने के बाद फिर जो हमने यह पालक के पत्तों को अच्छी तरह से साफ करके ले लिया और बारिक बारिक कट कर लिया है उन्हें हम इसमें एड़ करेंगे एक साथ सारे साग नहीं आ पाएंगे इसलिए पहले मैं थोड़ा सा डाल करके इन्हें अच्छी तरह से चला ले रही हूं यह साग क्या होते हैं ना कि जब बनाते हैं तो बनने में देखने में यह बहुत ज़्यादा लगते हैं लेकिन जब यह फ्लेम पे जाते हैं ना तो पक करके क्वांटिटी में आधे हो जाते हैं तो आप परिशान ना हुएगा सारे पालुक ऐसे ही कड़ाई में रख करके आप कवर कर दीजिएगा एक दो मिनट के लिए यह एक दो मिनट में देखी इनका गलने का प्रोसेस शुरू हो जाएगा देखी हमारे साग अब गलना शुरू हो गया है यह हलके हलके गलने लगे हैं अब हम इने बिलकुल नीचे से हलका सा चला करके अलट पलट लेंगे ताकि जो तड़के का फ्लेवर है वो सारे साग मे अच्छी तरह से आजाए यह ध्यान से जरूर कि जीएगा क्योंकि अगर हमारे साग को हम छोड़ देंगे और वो पूरी तरह से मुलाइम हो जाएंगे तो तड़के का फ्लेवर बहुत अच्छी तरह से नहीं आएगा इसलिए इने अच्छी तरह से देखी इस तरह से आप मेरे चैनल पे नए हैं या मेरे चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब ने किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आपको सारी नोटिफिकेशन मिलेगी मैं जब भी वीडियो अपलोड करूँगी देखिए लगभग 2 मिनट के बाद देखी हमारे साग बिलकूल गल के कौंटिटी में आधे हो गए है जब हम बना रहे थे तो ये कित्ते जादा दिख रहे थे अब ये देखिए वापस से पक करके ये आधे हो गए है बस इसी स्केस पे जब हमारे साग गल जाएंगे और पान से नमक डालेंगे ध्यान रखेंगे कि नमक हम पहले नहीं डालेंगे अगर हम पहले डाल देंगे तो नमक हमारी तेज हो जाएंगे और वो टेस्ट में अच्छे नहीं लगेंगे इसलिए पानी जब साग के क्वांटिटी आधी हो जाएगे और वो पानी रिलीज करने लग पकाएंगे जिससे के मारे आलू बैगन सब पक जाएंगे और जो यह पासाग का पानी है वह धीरे धीरे करके एवोपोरेट हो जाएगा तो मैंने इस विंटर सीजन में स्टार्ट किया है एवरी टूज डे को मैं विंटर स्पेशल रेसिपी डालूंगी और सैटर्डे को मैं स्नैक्स जैसे डालती हूं अधर रेसिपी वोग डालूंगी तो अगर आप पे विंटर की स्पेशल रेसिपीज देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरे चैनल पे बने रही है और आपको कौन सी रेसिपीज और चाहिए वो भी आप मुझे बताते रही है देखिए लगबख तीन से चार मिनट हो गए हैं और हमारे साग के जो पानी था वो भी अब वो पुरेट होते होते कम हो गया है इसी तरह इन्हें हम भूनते वे पका लेंगे बस अब सारे साग के पानी देखिए खतम हो गए हैं और हमारा साग भी अप रैड़ी हो गया है चपातियों के साथ खाइए इन्हें राइस के साथ लीजिए कैसे भी लीजिए बहुत ही हेल्दी और बहुत ही टेस्टी होते हैं तो एक बार आप इस तरह से इस रेसिपी से जरूर आलू बैगन पालक बनाईए और मुझे अपने फीडबेक बताईए थैंक यू फॉर वाच सब्सक्राइब के लिए शताथ प्रीजिए